जैसा मैंना आपको बताया था कि हम वन लेक्चर वन सूट आपको मैं कराने वाला हूँ उसी चेन में आज हम स्टार्ट करते हमारा पहला बोलो आप से मैं को यूनिट जो विजिस का टॉपिक है लाइट आप से मैं को जो लेवल वन और लेवल तू दोनों में है एक ही लेक्चर में पूरा कंपलीट टॉपिक करा दूगा एक से दो कुशन इसके आने के चांस है आप सें प्रिकास लाइट बहुत इंपोरटेन टॉपिक है तो स्टार्ट करते हैं आप से मैं किरूँ एक ही लेक्षर में complete तो सबसे पहले जो light topic है हमारे उसमें syllabus में क्या contain है वो पता होना चीए हमारे syllabus के अंदर पहला जो contain है इसका वो है प्रकास का परावर्तन reflection of light दूसरा है गोलिये दरपड ठीक है बोलो आप से मैं किरूँ spherical mirror तीसरा है प्रकास बोलो का मैंने कहा अप वर्तन क्या है बोलो प्रकास का अप वर्तन इसी तरह से फोर्थ है गोलिये आप से मैं को lens ठीक है इसी तरह से है आपका मानव नेत्र बोलो human eye और नेत्र दोस ठीक है नेत्र दोस यानि eye defect क्लियर तो ये जो टॉपिक है आप से मैं को रिट मैंस के अंदर बोलो आप से मैं के रहूं कि इसके अंदर दो क्यूशन आपके आने के चांस है ज्यादा तर एक क्यूशन आपके यहां से आ जाता एक क्यूशन यहां से क्लियर क्यूंकि eye defect अपने आप में बहुत important है तो one by one six के six point अभी क्लियर कर दूँगा एक एक आप से content को बहुत अच्छे से समझा रहा हूं अच्छे से ध्यान से सुनना और समझना क्लियर पहला है हमारा बोलो मैंने कहा प्रकास का परावर्तन ठीक है तो आप से में को reflection of light reflection आप से में को of light तो सबसे पहले पता होना चीशन प्रकास का परावर्तन क्या होता है जब भी कोई परावर्तक प्रस्ट होती है बोलो आप से में करूँ उस पर कोई परकास किरन बोलो आप से में को आती है और अभीलम के दूसरी और जाती है तो आती है उसको क्या बोलते है मैंने कहा आपतित किरन बोलो क्या बोलते है आपतित किरन जो जाती है उसको क्या बोलते है परावर्तित किरन और ये क्या होता है? अभीलम यानि नॉर्मल तो मेरे कहने का मतलब और ये क्या है? बोलो परावर्तक प्रस्ट, रिफ्लेक्ट्टिव सर्फेस मा समझ मैं? तो इस विनोमिना को परावर्तन कहते हैं और यहां पर मैंने लिखा परावर्तन बोलो के नियम तो बचपन से छोटी कक्साओं में पड़े हैं दो नियम होते हैं एक होता है आप से मैं के रहूं एक नियम होता है बोलो आप्तित किरन मैंने कहा बोलो परावर्तित किरन ठीके? परावर्तित किरन ठीके? और अभीलम आप से मैं को अभीलम ठीक है अभी लम एक ही तल में होने चाहिए यानि incident rays reflective rays और नॉर्मल एक ही plane में होने चाहिए और number two है आपतन कोन का मान परावरतन कोन के बराबर होना चाहिए clear जैसे मैंने इतना पढ़ाया तो आप समय करो ये वाली चीज बहुत important है यहां से question आते हैं आपतन कोन का मान आपको दे दिया 30 degree तो आप समय करो तो परावरतित आप समय करो किरन ठीक है का बोलो परावरतक आप समय को परावरतक प्रस्ट से कोन अगर आपको पूछे तो आपको पता होना चीए option के अंदर आपको एक सपोदेट आप समय को पहला option 30 दे दिया दूसरा 45 दे दिया तीसरा 60 दे दिया 4th 90 दे दिया तो मेरे कहना मतलब जल्द बाजी नहीं करनी है आपको ये देखना है कि I बराबर क्या होता है R तो इसका मतलब ये 30 है तो ये भी 30 होगा लेकिन आपको एंगल ये नहीं पूछ करके ये पूछा है तो आप से मैं को ये पूछा है क्योंकि पराबर्ति किरन का पराबर्तक प्रस्ट से कौन पूछा है इसका मतलब हुआ आपका अंसर क्या होगा 60 विकोज ये टोटल क्या होता है 90 तो I is equal to R तो हम ये ये यूज किया है लेकिन आप से मैं करो R क्या है 30 तो ठीटा क्या होगा 90-30 यानि क्या होगा 60 पहला क्यूशन ये हुआ दूसरी विराइटी आपको कभी-कभी ये दे देते है कि ये पराबर्तक प्रस्ट है आप से मैं करो ये अभीलम है और आपको कहा जाए कि बोलो जो आपतित किरन है अभीलम पर ही आपतित हो रही है ये आपतित किरन है clear तो आपको बोलते है कि बोलो पराबर्तन कौन का मान क्या होगा आपसन में देते है जीरो एक देते है अनन्द एक देता है 90 एक देते है आपसे मैं कौन 30 तो अक्सर स्टूरे निया भी mistake कर देते है आपको पता होना चीए कि आपसे मैं कहरो अगर ये बोलो आपसे मैं कहरो ऐसे आपतित होगा तो इसे जाएगा और जब आपको पता है कि आपतन कौन जो होता है बोलो आई वो क्या होगा जीरो क्योंकि आपसे मैं कहरो अबिलम से जो कौन बनाती है वही आपतन कौन होता है जब आपसे मैं करुख किरन यहाँ पर ती ही तो आई था और यहाँ पर अगर आपतित हो गी तो बोलो जीरो होगा तो आपतन कौन जीरो होगा तो Unters data के नियम से इसको भी जीरो होना ही पड़ेगा तो answer क्या होगा भोलो जीरो clear तो मेरे कहने का मतलब एक तो यह है और एक और standard question है जो बार-बार exam में आता है क्या आता है क्या आप से मैं कहरूँ यह आपको दिया जाता है कि बोलो एक प्रकास किरेण है बोलो आपसे में करूँ जो ठीटा कोंड पर आतिध होती है clear ओके अब आपको कहा जाए यदि यदि आपसे में कौँ परावर्तक प्रस्ट परावर्तक प्रस्ट को ठीटा कोन आप से में कौँ गुमा दिया गुमा दिया जाए ठीके यदि परावर्तन प्रस को क्या कर दिया जाए? ठीटा कौन गुमा दिया जाए? तता आपसे में को आपतित किरण को आपसे में को वही बोलो वही आपतित किया जाए? वही आपतित बोलो किया जाए? ठीके? तो आप से मैं किरूँ तो परावर्तन कोण का मान होगा clear तो मेरे कहने का मतलब है option आता है बोलो theta, बोलो two theta आप से मैं कहूँ two theta एक आता है zero और एक आता है मैं आप से कहूँ theta by two clear तो ऐसा question आप से मैं किरूँ rate में पूछा गया है बोलो art rate में पूछा गया है और भी बहुत सारे exam में पूछे गया है clear तो मेरे कहने का मतलब इस question को समझ न आपको बोला कि आप से मैं करो ये पहले क्या था आपका बोलो परावर्तन प्रस थी और ये आप से मैं करो बोलो आपकी किरण आपतित हो रही थी कोन गुमा दिया मेरी बात को समझ न और आपतित किरण को वही रखा तो मुझे एक बात बताओ अभीलम हमेशा का बनता है जो आपके परावर्तक प्रस थी है उसके अभीलम बनेगा तो मेरे कहने का मतलब ये जब थी तो ये बन रहा था जब ये आपकी परावर्तक प्रस थी हो जाएगी तो अभीलम तो आपसे में को परपेंडिकुलरी बनता है अगर अभीलम वहाँ पर बनेगा और ये वाली जो आपतित हो रही उसको वही परापतित करेंगे तो हमेशा आपतन कौन तो क्या होता है अब इलम से होता है तो पहले ये ठीटा था तो ये भी ठीटा था तो इसका मतलब इस बार आप तर कौन कितना हो गया 2 ठीटा और चूंकि I अगर 2 ठीटा हो गया तो R को तो 2 ठीटा होना ही पड़ेगा क्योंकि आपका रूल है बोलो I बराबर R clear तो आंसर क्या हो जाएगा 2 ठीटा मतलब मेरे कहने का मतलब है कि आपको कभी आपने कई किश्ण देखा और Rat नी लेना है कि ठीटा हो तो 2 ठीटा कर देना आपके पास logic हो पहला चीए काइसा क्यों होगा मैंने तीन क्यूश्ण करा है और तीनों क्यूशन किस पे बेज़ड है, आप तन कौन, बोलो आप से मैं कर रहूं, मैंने कहा परावरतन कौन के बरावर होता है, इसी पे बेज़ड है, clear, तो I hope आपको इतनी बात समझ में आई, फिर मैंने कहा, कि हम जानते हैं कि परावरतन गटना का अज्यन जिस परकाश किसी उपकरण की साहिता से करते हैं, उसे दरपन कहते हैं, दरपन दो परकार के होते हैं, एक समतल दरपन और एक गोल ये दरपन, तो मैंने कहा यहाँ पर, बोलो दरपन की बात करें, तो मैंने कहा दरपन क्या होता है, मीरर क्या होता है, तो जिसकी एक प्रस्ट में क्या कर कियो पॉलिस और दूसरी प्रस्ट किसका काम करें परावरतर प्रस्ट का काम करें clear तो मैंने कहा दर्पन के प्रकार की बात करें तो एक होता है समतल दर्पन ठीक है एक क्या होता है समतल दर्पन दूसरा क्या होता है बोलो गोलिये दरपन ठीक है? मैंने कहा एक होता है simple mirror आप समय को simple mirror और एक होता है बोलो मैंने क्या कहा? spherical mirror ठीक है? एक होता है plain, simple mirror और एक होता है spherical mirror और गोलिये दरपन के दो परकार होते हैं एक उत्तल दरपन और एक क्या होता है? बोलो अवतल दर्पन ठीक है और इस बार आपके मेंस में ज्यादा क्युष्टन गोलिय दर्पन के ही आने क्या है बोलो बात समय लेकिन हमें दोनों पढ़ना है अब ये दर्पन आपको अच्छे से समझ में आए और ज्यादा कुछ याद करना ने पड़े उसके लिए पहले आपको कुछ special note पता होने चीए special note क्या पता होना चीए जैसे number one मैंने कहा दर्पन सुत्र क्या होता है वो पता होना चीए तो mirror formula one upon a physical two मैंने कहा one upon a physical two one upon v plus one upon u होता है आप समय कहो यहाँ पर ये क्या होता है बोलो दर्पन से मैंने कहा बोलो beam की दूरी यानि distance of object from mirror बोलो आप समय करो मैंने कहा दर्पन से beam की दूरी v क्या होता है मैंने कहा दर्पन से परती beam आप समय करो की दूरी मैंने कहा f क्या होता है तो दर्पन की बोलो focus दूरी दर्पन की focus दूरी clear क्या होती है बोलो दरपन की focus दोरी ये आपको पहला point पता होना चीए हमेशा you हो वी हो आप से मैं को किस के साथ लिखने है बोलो चिन के साथ लिखने है बासमझ में आए बोलो okay मैंने का number two दूसरा point क्या पता होना चीए मैंने का आवर्दन का सूत्र ठीक है आवर्दन का सूत्र formula of magnification तो m is equal to क्या होता है minus v upon u ये दो फॉर्मूले याद है दरपन का हर numerical question आप soul कर सकते हो clear उसके बाद मैंने का number three आपको आवर्दन बोलो आप से मैं को पढ़ना आना चीए मेरे कहने का मतलब है आपको क्या पता होन reading of magnification ठीक है तो पढ़ना आना चीए इसका मतलब क्या है कि आपको पता है या तो आवर्दन negative होगा या आवर्दन positive होगा clear या आवर्दन आप से मैं करों एक से जादा होगा या एक के बराबर होगा या एक से कम होगा मतलब total पांच possibility है तो इन पांचों को अगर पढ़ना आ गया तो हमारा काम हो जाएगा बोलो यहाँ पर negative का मतलब क्या होता है यहाँ पर आवर्दन से हम क्या निकालते है प्रतिभीम की प्रकरती का पता लगाते है clear तो मेरे कहने का मतलब है जब भी आपका आवर्दन negative होगा इसका मतलब प्रतिभीम की प्रकरती क्या होई बोल एक आप समय करो end उल्टा होगा clear, जब भी positive होगा, इसका मतलब abause c, end क्या होगा भोलो, सीधा होगा, जब भी आप समय को M 1 से ज़्यादा है इसका मतलब पर्थिभीम क्या होगा भोलो beam से बड़ा होगा clear, और मैंने कहा beam से क्या होगा भोलो, बड़ा और जब भी मैंने कहा M1 के बराबर होगा तो पर्ति बिम क्या होगा बोलो बिम के बराबर होगा और जब भी मैंने कहा 1 से कम होगा तो बिम से क्या होगा बोलो छोटा क्लियर बोलो क्या होगा छोटा क्या बोलो मैंने कहा पर्ति बिम clear? बासमझ में आई बोलो तो आपको इस तरह से read करना आना चाहिए मतलब कभी भी किसी भी परकाश्य उपकरण से परतिविम के ऐसा बनेगा वो आप रट नहीं सकते हैं उसके लिए आपको आवर्दन को read करना आना चाहिए यहाँ पर कभी भी मैस नहीं लगानी है बोलो क्यों क्योंकि example दिया m बराबर minus 1.5 तो आप से में को परतिविम बोलो परतिविम की मैंने कहा प्रकरती प्रकरती होगी अगर आपको ऐसा question पूछा तो आपको minus का मतलब अलग निकालना है और परिमान का मतलब अलग निकालना है minus का मतलब तो क्या हो जाएगा वास्त्विक एंड उल्टा ये तो आपने minus का मतलब निकाल दिया 1.5 एक से बड़ा है तो क्या करोगे बोलो बिम से बोलो बिम से बड़ा इस तरह से आपको read करना है आपको मेरी बात समझ में आई होगी special note number 4 करें तो आपको पता होना चाहिए कि वकरता तिर्जिया फोकस दूरी की क्या होती है डबल होती है आप से मैं करो R क्या है यहाँ पर वकरता तिर्जिया clear और एप क्या है बोलो फोकस दूरी हम ऐसा फोकस दूरी जो होती है वो वकरता तिर्जिया की क्या होती है डबल होती है इसी तरह से मैंने का fifth point आपको पता होना चाहिए कि जो वकरता तिर्जिया जो होती है वो आप से मैं को one upon क्या होती है वकरता होती है clear तो आपको इस तरह से इतना basic point आपको पता होगा, तो आपको एक-एक दरपन अच्छे से समझ में आएगा. तो मैंने कहा पहला आपन पढ़ते हैं अब समतल दरपन, क्या पढ़ते हैं बोलो, समतल दरपन, clear, तो मैंने कहा समतल दरपन का मतलब क्या हुआ, बोलो simple, मैंने कहा plain mirror, क्या मतलब है बोलो, plain mirror, clear, इसके लिए कुछ बाते आपको पता होनी चीए, number one, मैंने कहा इसमें, बोलो वकरता, बोलो वकरता, यानि करवेचर, बोलो करवेचर, आप समे करो zero, यानि सुन्ये, आप समे को होती है, clear, अगर मैंने पहला पॉइंट बोला, वकरता सुन्ये होती है, तो जरा वकरता तिर्जिया बताना, वकरता तिर्जिया की बात करेंगे, तो आर बराबर तो अनन्त हो जाएगी, क्यों? क्योंकि हम जानते हैं, कि बोलो, वकरता तिर्जिया, आप समे करो, is equal to one upon वकरता है, तो जब वकरता अगर आपकी zero होगी, तो वकरता तिर्जिया को तो अनन्त होना ही पड़ेगा, तो इसका मतलब दूसरा point भी हमने निकाल लिया, फिर अपन बात करें, focus दूरी की, वो भी अनन्त होगी, तो आप समे करो क्यों, क्योंकि हमें पता है, R वराबर क्या होता है, 2F, तो F वराबर क्या होता है, R by 2, तो जब आपका R ही अनन्त है, तो आप समे को F को तो अनन्त होने से कोई रोक ही नहीं सकता, direct question आते हैं, समतल दरपन की focus दूरी होती है, मैंने कहा समतल दरपन जो होता है, आप समे के रहूं, मैंने कहा समतल दरपन, ठीक है, समतल दरपन पर जितनी आप समे को दूरी, ठीक है, पर object आप समे को रखा जाता है, रखा जाता है उतनी ही आप समय को उतनी ही दूरी उतनी ही दूरी पर मैंने कहा image बनती है clear तो एक दिमाग में आता है कि बच्छपन से हमें ये पढ़ाया गया है कि जितनी distance पर object को रखेंगे उतनी distance पर इधर image बनेगे तो ऐसा क्यों कम या ज़्यादा क्यों नहीं again prove करते हैं बोलो मैंने कहा आपको मैंने क्या बताया one upon a physical to one upon v plus one upon you अभी अभी मैंने बोला समतल दरपन की focus दूरी क्या होती अनन्द यहाँ पर अनन्द रखेंगे यहाँ पर बोलो ऐसा करेंगे तो एक मैं अनन्द का भाग देंगे तो जीरो आएगा one upon v बोलो आपसम प्लस one upon you इसको इधर लाओंगा तो मैंने कहा आपको बोलो ये हो जाएगा इसको मैं लिखूंगा तो we और आपसमें करो you परिमान में क्या होंगे समान और दिसा में क्या होंगे विपरित तो यहाँ से हमें ये result क्या कहता है कि बोलो आपसम समतल दरपन पर जितनी दूरी पर आप object को रखोगे उतनी दूरी पर image बढ़ेंगे clear I hope मेरी बास समझ में आई होगी और ये क्या होगा negative और ये क्या होगा positive क्यूंकि परकास की दिसा में जो भी दूरिया नापते हैं सारी दूरिया हमेशा कहां से नापे जाती है दूरू बिंदू से परकास की विपरी दिशा में ना पहेंगे तो नेगेटिव और परकास की दिशा में ना पहेंगे तो पोजिटिव क्लियर ये अची नियम होता है I hope मेरी बास समझ में आई होगी उसके बाद नंबर फाइब आम से मैं कह रहा हूँ मैंने कहा समतल दरपन समतल दरपन बोलो से हमेशा आम से मैं कहूँ हमेशा मैंने कहा आबासी बोलो सीधा तता आम से मैं कहूँ तता बिम के बराबर बिम के बोलो मैंने कहा बराबर परतिबिम आम से मैं कहूँ परतिबिम बोलो परतिबिम बनता है ठीक है परति भीम बनता है, मतलब हमेशा क्या बनता है बोलो आपसन थम्तल दरपन के अवासी सिदा और भीम के बराबर दिमाग माता है ऐसा क्यों? चलो पुरू करके देखते हैं परति भीम की प्रकृति किसे पता चलती है? आवर्दन से आवर्दन का सुत्र क्या है? यह है, clear? अभी हमने देखा कि यू आपसे में को नेगेटिव और भी क्या होता है? पोजेटिव और दोनो जो है परिमाण में क्या है? बोलो एक दूसरे के बराबर तो जब मैं यहां रखूंगा तो मैंने का यहां पर इसको यह रखूं और यहां पर इसको यह रखूं, clear? तो मुझे बताओ माइनस माइनस है क्या हो जाएगा? प्लस परिमाण में वराबर आएटो क्या हैगा? वन और जरा रीड करके बताना plus one का मतलब क्या होता है मैंने का plus का मतलब अते मैंने का प्लस का मतलब क्या है आभा, C आपसे मैं किरूँ आभा, C and सीधा तथा one का मतलब क्या होता है बुलो BIM के बराबर clear तो I hope ये भी fact आपको समझ में आया होगा तो समतल दरपर्ण से related जितनी भी बाते हैं वो आपको हमेशा पता होने चीए डारेट पुछी जाती है clear? अब आप से मैं कहे रहा हूँ समतल दरपन के लिए number six point number six क्या है? बोलो मैंने कहा बहुत सी बार दो समतल दरपन देते हैं, बीच में ठीटा कौन बोलो पर रखे हो ठीटा कौन पर रखे हुए हो तता आप से मैं कहें रखे हो तो परतिवीम की संख्या ठीक है? परतिवीम की आप से मैं कों संख्या अगर आप से पूछी जाती है clear? मेरे कहने का मतलब ये दो समतल दरपन है जो कितने एंगल पर रखे हो गए हैं बोलो ठीटा एंगल पर और यहाँ पर ये क्या रखावा है? औबजेक्ट और आपको जब भी परतिवीम की संख्या पूछी जाए तो यहाँ पर एक ट्रिक द्यान में रखना एन इस इकल टू number of image बोलो मैंने का number of image परतिवीम की संख्या क्या कर देना है? एन के बराबरी टिक कर देना है बोलो जो एन आया होई टिक कर देना है बास समझ मैं है जैसे मैंने का एक बार क्यूष्टन आया बोलो चार दिया 72 डिगरी clear? और आपसे पूछा number of image बाद समझ मैं और option देते हैं आपको 3 बोलो आपसे मैं करो एक देते हैं बोलो 4, 5 एक देते हैं 4, एक देते हैं clear? तो उस case में आपको पता होना चीए कि आपसे मैं के रहूं कि क्या करना है इधर आपको पहला काम क्या करना है? N निकालना है 360 मैं 72 को करोगे तो आपको कितनी बार जाएगा? 5 और पहला case के तब 135 में आए तो जो आए वोई tick कर देना यानि 5 या आंसर हो जाएगा दूसरा case क्या है? यदि आपसे मैं करो हूं N जो है 2, 4, 6 बोलो आपसे मैं को 8 ऐसा है यह विसम संक्या यह संक्या इवन ओर ओर इवन समझते ही हो बोलो तो नमबर ओप आपसे मैं को image में क्या करना है? हमेशा N-1 करना है जो N आएगा उसमें एक गटा के tick करना है अगेन इसका भी question देखें मैंने का दो समतल दरपड़े एंगल कितना है? बोलो 90 और यह object आपका रखावा है clear? और नमबर ओप आपसे मैं को image पूछी जाती है option में वही 4 हो बोलो 2 हो मैंने का 3 हो और 5 हो तो पहला काम क्या करना है? बोलो आपको ठीटा N निकालना है N निकालने के लिए क्या करोगे? 360 में किसका डिवाइड करोगे? 90 का तो कितना आगया? 4 और जब भी 4 आएगा तो image क्या करोगे? एक गटा के टिक करोगे तो image क्या करोगे? N-1 मतलब 4-1 मतलब 3 टिक कर दोगे clear? लेकिन यहाँ पर हमें पता है ऐसा लगता है कि आपको तीसरा केस, ठीक है? आपने सोल किया और आपको क्या लगता है? केस नंबर 3 ओके यदि आपका N जो है 5.2, 7.5, 9.7 बोलो 3.2 ऐसा प्राप्थ होता है, clear? या मैंने का 4.5 तो यानि इनके तीनों के लावा तो कुछ हो गई नहीं, या तो पूरा जाएगा तो विसम संक्या या संक्या या ऐसा होगा, तो इस केस में भी क्या करना है? आपको पॉइंट के बाद वाली चीजों को हटा देना है और अगर आगे विसम संक्या है तो वो ही आप से मैं करो 300, मैंने कहा क्या करोगे भूलो, इधर द्यान देना, मैंने कहा आपको एंगल कितना दिया है भूलो, 76, और number of आप से मैं को क्या पूची है भूलो, image पूची है, clear, तो मेरे कहने का मतलब है, आपको solution करोगे, solution करोगे, तो पहले क्या निकालोगे, N, 360 में किसको डिवाइड करोगे, 76 को, तो आपको पता है कि 4 point something जाएगा, तो आपको आगे वाला करना ही, क्योंकि वैसे हटाना है, 4.6 आएगा, तो भी कटाना है, 4.3 आएगा, तो भी हटाना है, कोई round figure जाता करना नहीं है, इसका मतलब point के बाद वाले को भाग ही नहीं देना है, और 4 आएगा, तो आप से में को आई क्या हो जाएगा, एक less करके tick कर देना, यानि 3 हो जाएगा, I hope मेरी बात समझ में, आई होगी, clear? उसके बाद आप से में को number 7, number 7 कभी कभी ऐसा question आ जाता है, एक आप से में कह रहूँ, एक मैंने कहा, H उंचाई, आप से height की, बोलो लड़की आप से में को अपने, बोलो सामने, आप से में को रखे समतल दरपन, अपने रखे सामने समतल दरपन, मैं अपने आपको, मैंने कहा, अपने आपको, बोलो पूरा, मैंने कहा, देखना, बोलो चाती है, ठीक है, चाती है, तो, बोलो दरपन, समतल दरपन, समतल दरपन, बोलो की निउनतम उचाई क्या होनी चाहिए तो बेरे कहने का मतलब है लड़की की हाइट डिवाड़ बाइट क्या करना है लड़की की जो भी उचाई दे आप समय करो उसमें कितका भाग दे देना है दो का आपको आंसर मिल जाएगा clear, अगर लड़की 5.4 किये तो उसका आदा आप से 2.7 हो जाएगा लड़की अगर आप से मैं कह रहा हूँ मैंने का 3.25 फिट की दे रहा किये तो उसका आदा आप से मैं कह रहा हूँ 1.6 पतलब जितना दे उसका आदा कर देना है clear, इसी तरह से मैंने का number 8 कभी कभी आपको बोलते हैं यह दो सम्तल दरपण है बोलो आप से मैं कहो जिसके बीच की दूरी कितनी है 40 cm है यह पहला दरपण है, यह दूसा दरपण है बोलो आप से मैं करों आपको बोलते है कि इस दरपण से यहां पर 10 cm पर कोई object रखावा है, clear То आपको बोलते हैं, आप से में को, दोनों दरपढ़ों आप से में किरों के प्रति भीमों, आप से में को, प्रति भीमों के मच्ड्च, मच्ड्च की दूरी, Claire मच्ड्च की दूरी आपको पूछा जाता है, clear To इसका मतलब बहुत आसान है, करना क्या है? इधर देखो, ये दो समतल दरपण है आप से मैं कहो ये दो समतल दरपण है बीच में कितना है 40 cm इसको number 1 बोला इसको number 2 बोला यहां से ये दूरी कितनी दिये बोलो आपको दिये 10 cm clear अगर ये 10 cm दिये object की तो मुझे बताओ इसके लिए ये दूरी कितनी हो जाएगी 30 cm clear तो हमें पता समतल दरपण में जितनी दूरी पर object होता है उतनी दूरी पर image बनता है तो I1 कहां पर बनेगा 10 cm पर clear और यहां पर इसके लिए object कितनी दूरी पर बोलो 30 cm तो इधर image भी कितनी पर बनेगी बोलो 30 cm पर I2 clear अब आपको पूचा क्या है दोनों दरपणों के परतिमियों के मद्दी की दूरी तो मैंने का 10 और 30 और 40 तो answer क्या हो जाएगा बोलो आप समय को 80 cm clear I hope आपको मेरी बात समझ में आई होगी मेरे कहने का मतलब है समतल दरपण के जो जो case बन सकते है वो सारे मेंने आपको करा दिये clear उसके बाद अपन बात करते हैं बोलो number two हमारा कौन सा बोलो गोलिये दरपण ठीक है तो spherical mirror आप से मैं कहूँ जिसमें वकरता उपस्तित होती है जो मुकीते दो परकार का होता है एक होता है उतल दरपण आप से मैं कहे रहा हूँ एक कौन मैंने कहा wax अगर हम देखे difference तो पहला है वो चित्र अगर उतल दरपण की बात करूँ तो मैंने कहा उतल दरपण की बात करूँ तो मैंने कहा यह कौन हुआ? उत्तल दरपन ठीक है? जिसमें भोलो यहाँ पर तो क्या होगी? बोलो पॉलिस होगी और यहाँ पर क्या होगा? बोलो यह परावरतक प्रस्ट होगी क्या होगी? बोलो परावरतक प्रस्ट यानि आप समझे जिसकी दशीवी सुते पर क्या हो पॉलिस और उबरीवी सते किसका काम करें बोलो परावर्तक प्रस्ट का इसी तरह से इसकी बात करूँ तो मैंने कहा ये आपका कौन सा हो गया बोलो अवतल दर्पन ठीक है इस वन इस बोलो मैंने कहा परावर्तक प्रस्ट और मैंने कहा ये पर क्या हो गए बोलो पॉलिस क्लियर ओके आप से मैं करो उसके बाद दूसरी बात उतल दर्पन की फोकस दूरी क्या होती है पोजेट्य होती है ऐसे negative होती है तीसरी बात मैंने कहा उत्तल दर्पन की बात करें तो उत्तल दर्पन आप से मैं को परतिविम अगर परतिविम आप से मैं कहरो की प्रकरती की बात करें तो उत्तल दर्पन से हमेशा आप से मैं को हमेशा मैंने कहा आभासी बोलो मैंने कहा सीधा तता बोलो क्या होता ह बिम से आप से मैं को छोटा, clear, परतिविम ही बनता है, बिम से क्या बनता है, छोटा है, जबकि इधर बात करें, तो इधर मैंने कहा परतिविम की परकरती, बोलो वास्त्विक, मैंने कहा उल्टा, clear, आवासी, बोलो मैंने कहा सीधा, तता, मैंने कहा छोटा, बोलो बड़ा, सबी परकार के प्रतिविम बनते हैं, जो कि विम की इस्तिती पे निर्बर करता है, clear, इसी तरह से मैंने आप से कहा, कि अगर हम बोलो फॉर्थ पॉइंट देखें, जैसे मैंने कहा यूज, तो उत्तल दरपन का यूज कहा आता है, एक तो वहानो, सबसे जादा यही पूछा आता है, वहानो के, मैंने कहा, साइड, बोलो ग्लास में, वहानो के साइड ग्लास में, ठीक है, दूसरा आपने देखा होगा, जो भी बड़े होस्पिटल है, बोलो होटल है, आप से मैं कहा, होस्पिटल एन होटल, बोलो के, मैंने कहा, एंट्रेंस, आप से मैं कहा, एंट् ल्डर्पन की देखें, तो अगर यूच की बात करें, एक तो यूच कहा होता है, läh요 मैंने कह वालों की Head Light आपसे में कौं, Head Light में, दूसरा मैंने कहा, E&T, आपसे में कौं,ना कान गले के और दांतों आप समय करूं के डॉक्टर आप समय करूं द्वारा ठीक है उनके द्वारा आपने एक होगा है छोटा सा ऐसा होता है मा समझ मैं तो आपको एक तो ये पता होना चीज़ में ये वाला ज्यादा तर आपके एक्जाम में पूछा गया है उसके बाद आप से मैं करहा हूँ आउतल दरपन के आपने देखा एक से ज़्यादा केस बनते हैं तो आपको थोड़ा सा special note पता होना चीए special note में क्या बता रहा हूँ कि पहला special note ये supported आपका क्या है बोलो आउतल दरपन है ठीके ये क्या है बोलो आउतल दरपन है तो ये point क्या होता है बोलो पी क्या बोलते है दुरू बिंदू बोलते है क्या बोलते है दुरू बिंदू यानि पॉल पॉइंट होता है ये क्या होती है बोलो मुक्य अक्स होती है क्या होती है मुक्य अक्स होती है इसमें यहां यह एप पॉइंट क्या है बो फॉकस बिंदू है क्लियर क्या है बो फॉकस बिंदू है क्लियर मैंने कहा यह क्या सी वकरता बिंदू है क्या है बो वकरता बिंदू है क्लियर तो मैंने कहा इस वाली दूरी को क्या कहेंगे फॉकस दूरी और इसको क्या कहेंगे बोलो वकरता तिर्जिया तो एप क्या है यहाँ पर बोलो फोकस दूरी clear और मैंने कहा आर क्या है बोलो वकरता तिर्जिया और अभी मैंने आपको बताया था कि वकरता तिर्जिया जो होती है वो हमेशा फोकस दूरी की क्या होती है बोलो आपसे डबल होती है एक तो आपको थोड़ा सा ये आइडिया होना चीए बोलो बास समझ में उसके बाद आपको मैंने कहा छोटी का कसम में पड़ा होगा परतिविम आपसे में को बनाने के नियम फीक है परतिविम बनाने के नियम clear, परतिभी बनाने के क्या नियम होते है, पहला नियम आप से मैं करूँ, बोलो मैंने कहा, यदी कोई परकास की रण, मुक्य अक्स के समाना अंतर आती है, तो आप से मैं करूँ, वो दरपन से परावर्तित होने के बाद, कहां से होके जाती है, focus बिंदू से होकर जाती है, clear, दूसरा नियम क्या है, बोलो आप से जब भी कोई परकास की रण, मैंने कहा, focus बिंदू से होके आती है, तो दरपन के बोलो आप से मुक्य अक्स के समाना अंतर जाती है, तीसरा नियम क्या है, जब भी कोई परकास की रण, आप से मैं करूँ, मुक्य अक्स, बोलो मुक्य अ अब अब रख इवात अब रही बात आपको कभी भी क्यूशन आ जायék कि बोलो इस दरभान से इतनी दूरी पर अगर ऑबजेक्ट रखा है तो परतीबिम कितनी दूरी बनेगा तो उब हम इजी ली कर सकते हैं एक क्यूसर्न मैं आपको करके बता देता हूं जैसे नहीं कहा यदि अवतल दर्बाट मैंने कहाँ आवतल दर्बाट कि फोकस दूरी मैंने कहा फोकस दूरी बोलो आपसे फोकस दूरी यहाँ पर मैंने कहा 20 cm है ठीक है तता आपसे मैं करा हूँ तता बोलो एक बिम आपसे मैं काँ बिम मतलब object ठीक है object को बोलो दरपन से आपसे मैं करा हूँ रखा आप से मैं को जाता है, ठीक है, कहां रखा जाता है, 40 cm पर रखा जाता है, तो मैंने कहा प्रतिभीम, बोलो प्रतिभीम की, बोलो इस्तिती आप से मैं को होगी, clear, ऐसा क्यूशन आप से पूचा गया, तो जब भी आपको ऐसा क्यूशन मिले, सबसे पहले देखो, दरपन कौन सा है, अउतल है, इसका मतलब फोकस दूरी जो आपको दे रखी है, वो माइनस 20 cm यूज करना है, यू तो हमेशा ही दरपन से सामने ही होगा, माइनस 40 cm, वी आपको पूचा है, किस से करोगे बोलो, दरपन सुत्र से, ठीक है, दरपन सुत्र से करोगे, तो आपको पता होना चीए, 1 upon F is equal to 1 upon V, प्लस 1 upon U, जो चीज़े आपको दे रखी है, उनको हमेशा चिन के साथ यूज करना है, 1 upon आप से मैं करो, माइनस 20, बोलो 1 upon V निकालना है, और यहाँ पर मैंने कहा, माइनस 40, clear? तो 1 upon minus 20, और हमने क्या देखा, प्लस माइनस क्या हो जाएगा, बोलो, यहाँ पर मैंने कहा, मैंने कहा, मैंने कहा, क्या हो जाएगा, minus 140, इधर जाएगा, तो क्या हो जाएगा, बोलो, plus हो जाएगा, क्या हो जाएगा, बोलो, मैंने कहा, plus, clear? तो 1 upon V is equal to आप से मैं के रहा हूं minus 1 upon 20 और इदर जाएगा तो बोलो प्लस हो गया LCM लिया कितना है 40 cm यह minus 2 और यह मैंने का 1 तो minus 1 upon 40 तो आपने क्या देखा V is equal to minus 40 cm आ गया clear तो मेरे कहने का मता answer टिक कर दोगे और वैसे यहां तो पता चल रहा है कि अगर focus दूरी बोलो 20 से और आपको minus 40 पर रखा मतलब वकरदा बिंदू पर रखा है तो वकरदे बिंदू पर इपरती भी मनेगा तो minus 40 डायरेट भी कर सकते थे लेकिन यह original तरीका इसलिए आना चाहिए कि हर बार जरूरी नहीं है कि बोलो आपको इस तरह से setting मिले clear तो मेरे कहने का मतलब है यह आपको method आना ही चाहिए इसमें क्या ध्याउन रखना है कि जो चीज़ें आपको दे रखी वो मैसा chin के साथ रखना है और chin भी क्या अगर उतल दरपन हो तो आपको positive लेना है अवतलो तो क्या लेना है negative लेना है और रही बात हमेशा ही बोलो object को ती position negative में लेनी बड़ेगी क्यों दरपन के सामने ही होता है और परतिभीम की आपकी chin और value अपने आप soul करोगे तो आ जाएगी clear तो मेरे कहने का मतलब है मैंने आपको परकास की आप समय को एक घटना जिसका नाम है परावर्तन और उस पे आदारित उपकरन बोलो दरपन मैं आपको पड़ा चुका हूँ clear next अपना आजाते हैं बोलो मैंने कहा परकास का बोलो आप समय को अपवर्तन clear बोलो मैंने का reflection of light ये गटना उससे भी ज़्यादा important है मैंने का परकास का अपवर्तन क्या होता है तो मैंने का अपवर्तन दो गटना की माध्यम की गटना है ये मैंने का दो माध्यम ठीक है दो माध्यम की बोलो गटना है ठीक है दो माध्यम की फिनोमिना है clear तो मैंने कहा ये एक माध्यम ये दूसरा माध्यम ये परकास किरन आती है ये आपतन कौन है तो वो अबिलम से पास भी आ सकती है और मैंने कहा अबिलम से दूर भी जा सकती है ठीक है वो डिपेंड करता है कि बोलो आप से मैं करूं बोलो यहां कौन सा मीडियम है और यहां कौ आई क्या है तो हम बोलेंगे आपतन कौन ठीक है और मैंने कहा आर क्या है तो हम बोलेंगे बोलो अपवर्तन कौन clear तो यहां पर भी क्या है अपवर्तन के नियम है मैंने कहा अपवर्तन बोलो के नियम clear फिर अपवर्तन के नियम की बात करें, दो नियम हैं, बोलो आप से मैं को एक तो आपतित किरन, बोलो मैंने कहा आपतित किरन, बोलो आपसे मैं को अपवर्तित किरन, अपवर्तित आपसे मैं को किरन, ठीक है, तता बोलो अभी लम, तता अभी लम, नॉर्मल, एक ही तल में होन आप से में को चाहिए और दूसरी सर्थ क्या है कि बोलो आप से स्नेल के नियम का पालन होना चाहिए स्नेल के नियम आप से में को का पालन आप से में को होना चाहिए ठीक है पालन होना चाहिए ओके तो हम इस गटना का एनलाइसिस करें उससे पहले आपको कुछ basic बाते बता होनी चीए तो आपको ये घटना समझ में आएगी Again क्या लिख रहा हूँ बो Special not Special not में पहला point आपको पता होना चीए क्या आप से में करो मैंने कहा यहाँ पर mu और आप से में को 1 upon v 1 upon lambda मतलब आपको अपरतनांग वेग और तरंग देदिरी में ये सम्मझ पता होना चीए दूसरा आपको पता होना चीए कि एक होता है बोलो viral madium ठीक है बोलो आप से में को और एक होता है second madium इनका मतलब क्या है तो मैंने कहा एक है rare medium आप से में कह रहूँ एक है dance medium clear dance medium तो मेरे कहने का मतलब है सीधी सी बात है कि बोलो आप से में को जिस madium का अपरतनांग बोलो जादा होगा वो हमेशा कौन होगा बो dance medium होगा clear इसका मतलब कोई भी medium fix नहीं है rare अपको dance होगा depend करता कि हम किस से तुलना करते है जैसे मैंने example दिया मैंने कहा YYou and зал में अगर मुझे इन में तुलना करनी है तो YYou का अपरतनांग air का कितना है बोलो 1 होता है और मैंने कहा water का कितना होता है तो बोलो 4 by 3 यəni 1.33 होता है अगर ये दो मुझे पता है तब तो मैं बोल दूँगा कि air जो है वो तो क्या है बोलो viral माधियम क्या है बोलो viral माधियम और मैंने का जल क्या हो गया बोलो सगन माधियम ठीके सगन माधियम अब मैंने कहा दूसरा example जैसे मैंने यहां पर लिया मैंने कहा बोलो काच, ठीक है, एंड जल में ठीक है बोलो जल में देखना है, तो मैंने का Mu Glass, चूँंकि Mu Glass बोलो जो कितना होता, 3 x 2 यानी 1.5 और Mu Water क्या होता, 4 x 3 यानी 1.33 Again मैंने कहा इनको देखते हैं, तो हमें पता चल गया कि Water तो बोलो तुलात मगरूप से क्या होगा बोलो वीरल माध्यम और मैंने का काच ग्लास क्या होगा बोलो सगन माध्यम तो एक बास शोर हो गई कुछ भी फिक्स नहीं है यहाँ पर जल क्या बनाता सगन यहाँ जल क्या बन क्या वीरल इसका मतलब हुआ कि हमें कोई भी पूछे जल क्या है हम तब तक नहीं बता सकते जब तक हम किसके compare में बता रहे हैं हमें किसके compare में पूछ रहे हैं I hope मेरी बास समझ में आई होगी clear उसके बाद मैंने कहा तीसरा special note आपको क्या पता होना चीए बो सनेल का नियम ठीक है बोलो मैंने कहा किसका नियम बात करूँ मैं बोलो सनेल के नियम की बात करते है तो मैंने कहा सनेल ने कहा कि मेरा नियम पहले बात तो वहां लगेगा जहापर कितने मादियम होंगे दो मादियम होंगे clear ये एक मादियम ये दूसरा मादियम तो आप से में को स्नेल कहता है स्नेल कहता है कि बोलो आप से में करो मेरा नियम लगाना है तो आप से में करो मेरा नियम लगाना है तो आपको क्या पता होना चीए कि बोलो आप से में को स्नेल कहता है कि मेरा नियम क्या है Mu 1 यानि जिस मादियम से परकास किरन आती है उस मादियम का आप से मैं कह रहा हूँ जिस मादियम से परकास किरन आती है उस मादियम का अपरतनांग इंटू आप से मैं कह रहा हूँ बो उस मादियम का आपतन कौन जिस मादियम में परकास किरन जाती है उसका अपरतनांग और आप से मैं कह रहूं उसका बोलो अपवरतन कौन ये आपको follow करना है इसका मतलब किताबों में लिखा होता है Sign I upon sign R is equal to mu ये स्नेल का नियम ऐसा स्नेल ने कभी नहीं बताया है स्नेल ने तो कहा है कि मेरा नियम जो होता है आप से मैं कहो mu 1 sign I is equal to mu 2 sign R mu 1 क्या है आपतित किरन का मादियम का अपरतनांग mu 2 क्या है आप से मैं कह रहूं अपवरतित किरन का अपरतनांग I क्या है आपतन कौन और R क्या है अपरतन कौन clear तो आपको मेरी बात समझ में है 4th special note और क्या बता होना चीए बोलो आप से मैं करहूं कि यह जो मैंने 3 special note बता है और एक मैंने कहा जो आपकी आवरती है ठीक है बोलो आप से मैं करहूं यह केवल आप से मैं करहूं बोलो स्रोत पर ही स्रोत पर ही निर्वर आप से मैं करहूं करती है तो आपको मैंने ये सपोदेट चार स्पेसल नोट बता है अब हम क्या करना चाहते हैं कि बोलो ये जो गटना हम पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है प्रकास का बोलो आप वर्तन इसका विसलेशन कर रहे हैं क्योंकि अक्सर यहां से कुशन आ जाते हैं तो मैंने लिका एनालाइसिस आप से मैं करा हूँ और मैंने कहा रिफ्रेक्शन बोलो आप से मैं को फिनोमीना ठीक है फिनोमीना मेरे कहने का मतलब है अप वर्तन बोलो गटना बोलो का मैंने कहा विसलेशन ठीक है बोलो वीस लेसन, तो मैंने कहा दो माध्यम की घटना है, तो इसका मतलब मुझे दो केस करने पड़ेंगे, एक मुझे एक बार बोलो आपको steady कराना पड़ेगा, जब परकास किरन विरल से सगन माध्यम में जाए, तब क्या क्या होगा, और एक बार सगन से विरल में जाए, त समय को जाती है, ठीक है, तो विरल माध्यम से सगन माध्यम में जाने की बात होगी, अब चुकी fix हो गया, ये तो rare medium है, ये dance medium है, ये आपतित किरन है, ये आपतन कौन है, clear? क्लियर अवह मैंपता है कि degrees our आप से मैं करो हम बौट अच्छे से जानते हैं कि जो आपका बोलो अपरतनांग और वेलोसिटी क्या होती एक दूसरे की इन्वरसिक पर वो सिन मोती है। तो जब अप्रतनांग जादा होगा, तो velocity वहाँ पर क्या होगी? कम, और जब velocity कम होगी, तो किरन कहा होगी? बोलो, बोलो, अभीलम की और आएगी. इसका मतलब, स्विरल से सगन माध्य में जाने पर प्रकास किरन हमेशा अभीलम की और आती, क्यों आती है, क्योंकि इसकी velocity क्या होजाती है? गड़ जाएगी. वेलोसिटी कटेगी, तो तरंग देदरी भी कटेगी, क्योंकि तरंग देदरी भी क्या होती है? बोलो, इन्वर्सी पर पॉच्छे जाता है, कि जब भी कोई परकास किरन विरल से सगन माध्य में जाती है, तो उसकी velocity गड़ जाती है, बढ़ जाती है, तो आपको कभी रट परकास किरना नहीं है, आपको फंडा पता होना चीए, उसके बाद नंबर त्री, अगर मैं स्नेल का नियम बताओं, तो मैंने का स्नेल का नियम लगा लेते हैं, बोलो, म्यू वन साइन आई, इस इकल टू म्यू टू साइन आर, मैंने का म्यू वन किस माध्यम से आरी है? रे इस इकल टू टू वन, और म्यू डी इस इकल टू मैंने का कोई भी एनी मीडियम है, ओके, बोलो, आप से मैं कोई भी माध्यम है, ठीक है, जिसका अपरतना म्यू है, तो ये मानकर अगर हम सोल करते हैं, तो या वन रखा, या साइन आई किया, या म्यू किया, और या साइन clear तो मैंने क्या देखा sign i upon sign r is equal to क्या आगया mu जो किताबों में लिखा होता है clear तो आप समय को ये तो मैंने आपको अपवर्तन गटना का केवल एक case बता है अपवर्तन गटना का मतलब viral से सगन में जाना ही नहीं होता है viral से सगन या सगन से viral दोनों में जाना होता है पूरा आंत्रीक परावर्तन जो total internal reflection जो होता है उसमें condition है कि परकास किरन सगन से viral में ही जानी चीए अपवर्तन के अंदर तो सगन से viral विरल से सगन किसी में भी जा सकती है तो हम दूसरा case करते है मैंने का यदी परकास किरन आप से में को परकास किरन बोलो किदर से किदर बेजू बोलो सगन से आप से में को viral माध्यम ठीक है सगन से viral माध्यम में बोलो आप से में को जाए ठीक है फिर analysis करते है मैंने कहा यहाँ पर मैंने किया ये viral माध्यम आप से में को आपको ये क्या है आपको मैंने बोला ठीके बात को समझ ना ओके आप से में कह रहूँ ये आपका कौन सा मीडियम है मैंने का ये सगन मीडियम है ठीके और ये कौन सा है विरल माध्यम है अगर ये परकास की किरन आ रही है इस बार आप से में को आपतन कौन ये हो गया अब किस में जा रही है रेर मीडियम में तो रेर मीडियम में आपको पता है कि म्यू आप से में को डेंस जो होता है म्यू रेर से जादा होता है तो आपको mu और velocity आपको पता है इस बार rare का ये कम होगा तो velocity बढ़ेगी और जब velocity बढ़ेगी तो परकास किरन कहा जाएगी बोलो दूर जाएगी तो इसका मतलब ये दूर जाएगी अगर ये दूर जाएगी तो मैंने का अगर ये दूर जाएगी तो इसका बोलो, आप समय कह रहा हूं, क्या होगा बोलो आप समय कह रहा हूं, इसका अगर ये दूर जाएगी, तो इसकी velocity क्या होगी, बोलो, increase होगी clear, आपको मेरी बात समझ में आई होगी, इसकी velocity क्या होगी, बोलो, increase होगी, clear, आपको मैंने कहा, इसकी velocity क्या होगी, बोलो, increase होगी, clear, इसकी velocity increase होगी, इसकी आप से मैंने कहा, तरंग दे दे रही है, ठीके, बोलो, मैंने कहा, इसकी तरंग दे दे रही है, भी क्या होगी, बो लेकिन आपको पता होना चीए कि इसके आप से मैं कह रहूं, बोलो आपको मैंने कहा, इसकी जो आपकी आवर्ती है वो क्या रहेगी, बोलो, एपरिवर्तित रहेगी, ठीक है, एपरिवर्तित, आप से मैं कहूं रहेगी, ओके, अब आपको मैंने कहा, again हमें क्या देखना है, स OK, snail का नियम क्या कहता है? mu1 sin i is equal to mu2 sin r. Clear mu1 sin i is equal to mu2 sin r. Aगर मैंने कहा, इस बार madium कौन सा है? dance medium है, OK, मैंने कहा, यहाँ पर बोलो यह आपका rare medium है और यह आपसे मैंने कहा, अपवर्थन कौन है? यहाँ पर भी हमने माना, बोलो क्या rare medium के लिए one मान लिया बोलो suppose that आप से में air और मैंने का mu d is equal to mu मान लिया any medium clear any medium और इसको solve करते है यहाँ पर रख दू mu यहाँ पर कर दू बोलो sign i यहाँ पर कर दू one यहाँ पर कर दू sign r तो यहाँ पर जब मैं करूंगा तो sign i upon sign r तो इस बार तो one upon mu आ जाएगा इसका मतलब स्रेल का नियम sign i upon sign r is equal to mu भी होता है sign i upon sign r is equal to one upon mu भी होता है depend करता है पर कास की किरन किदर से किदर जाती है सगन से viral में जाती है एक viral से सगन में जाती है I hope मेरी बास समझ में आई होगी जादा तर आपके question यही पूछे जाते है कि एक परकास किरन सगन से viral में जाती है तो वो abilam की और आती है कि दूर जाती है तो abilam से दूर जाती है परकास की किरन बोलो जब सगन से viral में आती है तो abilam से दूर क्यों जाती है क्योंकि उसकी velocity change होती velocity बढ़ जाती है clear इसका मतलब हुआ कि जब भी अपवर्तन की घटना में एक परकास किरन बोलो एक माधियम से दूसरे माधियम में जाती है तो अभिलम के दूर या पास जाने का कारण वेग में परिवर्तन माना जाएगा clear तो आप से में को I hope मेरी ये बात भी आपको समझ में आई होगी अब मैं आप से क्या कह रहा हूँ कि मैंने जब आपको आपको एनलाइसिस करा दिया तो इस पर बेस आपका क्या परकास युपकरन होता है लेंस होता है क्या होता है बोलो लेंस clear तो मैंने कहा लेंस की study करते हैं लेंस क्या होता है दो अपवर्तक प्रस्टों से बनी आकरती को क्या कहता है लेंस दो मैंने कहा अपवर्तक ठीक है बोलो प्रस्टों आप से में को से बनी बोलो आकर्ती, आप से मैं को आकर्ती को लेंस कहते हैं किस से बनी दो अपवर तक, दो रिफ्रेक्टिव सरफेस बोलो से बनी आकर्ती को लेंस कहते हैं उसके बाद अगर हम लेंस के परकार देखें, तो मैंने कहा लेंस के दो परकार होते हैं एक होता है उत्तर लेंस एक क्या होता है उत्तर लेंस और एक मैंने कहा क्या होता है बोलो अवतर लेंस ठीक है क्या होता है अवतर लेंस यानि एक होता है बोलो मैंने कहा कौन वैक्स लेंस ठीक है और एक क्या होता है बोलो कौन केव लेंस ठीक है कौन केव लेंस ओके यहाँ इन में अगर हम डिफारेंस देखें, तो आप समय कोम डिफारेंस में नमबर वन, सबसे पहला चितर देखें, तो सब जानते हैं, बजपन से पड़ा है, उत्तर लेंस जिसके कॉर्णर क्या होते हैं, पतल और बीच में से क्या होता हैं, मोटा अफ्तल लेंस की बात करें तो उल्टा होता है बोलो आप से मैं को बीच में से पतला और किनारों पे क्या होता है मोटा चोड़ा होता है उसके बाद इसकी फोकस दूरी क्या होती है पोजेटिव और इसकी फोकस दूरी क्या होती है नेगेटिव लेंस हो या दरपण हो, फोकस दरी उतल की हमेशा positive होती है, उतल की हमेशा negative होती है, उसके बाद आप से मैं कह रहा हूँ, बात करें परतिबीम की, तो मैंने कहा परतिबीम के मामले में उल्टा होता है, जो उतल दरपण होता है, बोलो आप से मैं को सभी परकार के, सभी बोलो परकार के, सभी परकार के का मतलब हो गया, कि वास्तवी को और उल्टा भी इससे बनेगा, मैंने कहा, बोलो, आबासी, आप से मैं करूँ, आबासी और सीधा भी बनेगा, मैंने कहा, आबासी और सीधा भी बनेगा, छोटा बनेंगे क्लियर जबकि आप से मैं को इसकी बात करें अवतल की तो आप से मैं कह रहू हूं इससे हमेशा मैंने कहा बो आबासी आप से मैं कह रहूं सीधा ठीके तता आप से मैं को छोटा बो आप से पर्तिबिम बनता है इसका मतलब हुआ कि दरपड में जैसा हो रहा था बो उसका जस्क क्या होता है उल्टा होता है आपको मेरी बास समझ में आई होगी अब आपको numerical question करने के लिए बोलो क्या याद होना चीए एक तो याद होना चीए lens sutra आप से मैं को lens sutra आपको पका पता होना चीए lens formula lens formula में आप से मैं को क्या 1 upon F is equal to 1 upon V minus 1 upon U अगर आपको ये पता है तो आपको दो चीज दी जाए तीसरा कभी भी निकाल सकते हो बस ये ध्यान रखना यू तो हमेशा ही negative रखना है एप के बारे में देखना है कि अगर कौन wakes lens है तो एप क्या लेना है पोजेटिव और मैंने कहा कौन के लेन से तो एप क्या लेना है बो नेगेट यू और V अपना चीज खुद लेके आएगा और रही बात आवर्दन आप से मैं को आवर्दन का सुत्र तो आवर्दन का सुत्र जो होता है वो M is equal to V upon U होता है इसका मतलब हुआ दरपन हो या lens हो आपको एक के formula याद रखने है क्योंकि दरपन में या plus आता तो या minus आता है lens में या minus आता तो या plus आता है कभी कोई दिक्कत नहीं आईगी चाहे दरपन का numerical question हो चाहे आपका बोलो इसका numerical question हो clear रही बात कभी कभी आपको पूझ लेते हैं अपवर्तन के उधारन आप से मैं को अपवर्तन के उधारन तो आपको पता है कि बोलो पानी आप से मैं को से बोलो मैंने कहा भरे पात्र बोलो में रखे आप से मैं को सिके बोलो का उपर उठा आप से में को उठा हुआ दिखाई देना उपर उठा हुआ आप से में को दिखाई बोलो दिखाई देना ये भी किसका एक्जामपल है अपवर्तन का इसी तरह से मैंने कहा पानी से आप से में को भरी बोलो बाल्टी ठीके में मैंने कहा रखी बोलो का मुडा हुआ ठीक है का मुडा हुआ आप से में को मुडा हुआ दिखाई देना मुडा हुआ दिखाई बोलो आप से में को देना क्लियर इसी तरह से मैंने कहा कि बोलो आप से में को पानी में आप से में को मचली मचली बोलो को बाहर आप से में को पकसी का आप से में को आपसे मैं करूँ जादा, बो उपर, उड़ता, बो आपसे मैं उड़ता, बो हुआ, दिख्आई, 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 देना। इसी तरह से मैंने कहा, बोलो तारों का, आप से मैं कहूँ टिम टिमाना, टिम टिमाना, ये सारे के सारे किसके एक्जामपल है, बोलो अप वर्तन के उधारन है, आप के सेलवस में नहीं है, फिर भी आपको थोड़ा सा पता होना चीए, पूर आंत्रिक, आप से मैं कहूँ परावर्तन में, जादा नहीं, आपको दो बातें पता होनी चीए, आप से में करो में जानी चाहिए, clear, एक सर्थ ये है, दूसरा मेंने कहा, आपतन कौन, आप से में करो मान, करनती कौन, बोलो करनती कौन, मैंने कहा, भोलो ठीटा सी से, ज्यादा होना चाहिए, ठीक है? तो ये आपको दो बाते, दो सर्थे हमेशा पता होनी चीए, बोलो जो मैंने दूसरी सर्थ लिखी है, उसका मतलब आई हमेशा क्या होना चीए, ठीटा सी से, बोलो ज्यादा होना चीए, और दूसरा आप से मैं कहूँ टी, आई, आर, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पूरा आंति-परावरतन के उदार हन, clear? पहला मैंने कहा, आप से मैं कह रहूं, बोलो मरीचिका, ठीक है, मरीचिका यानी मिरेज क्या होता है, बोलो रेगिस्तान में, बोलो आप से मैं कह रहूं, बर्मन कोई करता है, तो दूर जल के जलाशे दिकाई देते हैं, ये मातर दर्ष् भव में जो पूर आंती परावरतन से होता है जिसके मरीची का कहते है इसी तरह से उन मरीची का क्लियर बोल अप मीरेज उन मरीची का क्या होता है अप मीरेज क्या होता है तो मैंने का समुंदर के किनारे कोई खड़ा है दूर आपका जहाज कोई ते रहा है तो वो जल की सते स तोड़ा उंचा वो अप्ठाई दिखाई देता है उसको आप मीरेज उन मरीचिका कहते हैं इसी तरह से मैंने का प्रकाश ये तंतू आप्टिकल फाइबर पूछे किसका एक्जामपल है तो आप्टिकल फाइबर प्रकाश ये तंतू भी किसका एक्जामपल है पूरा आंति परावरतन का इसी तरह से आप से मैंने का हीरे की चमक पूछे तो आपका वो भी किसका एक्जामपल है पूरा आंति परावरतन का ये कुछ आपको फेमस एक्जामपल पता होना चाहिए मतलब पूरा आंति परावरतन नहीं है सहलेबस में फिर भी इतनी बात तो आपको पत होनी ही चाहिए हमने आप से मैं करू हमारा जो प्रकास टोपी के उसमें चार कंटेle मैं आपको बढ़ा चुका हूं प्रकास का परावरतन गोली ए दरपन गोली दरपन के साथ समतल तरपन भी बताया उसके केस बताया उसके बाद मैंने आपको बोलो परकास का अपवर्तन, अपवर्तन के बोलो एनालाइसिस किया, लेंस, लेंस के परकार, लेंस के बोलो सुत्र और आवर्तन का सुत्र और उसके बाद मैंने आपको पूरा अंति परावर्तन के बारे में भी बता दिया अब हम देखते हैं मानो नेत्र, क्या देखते हैं बोलो, नानो नेत्र, यानि हूमन आप से में को आई, तो इसका मतलब हुआ कि आपको मानो नेत्र का थोड़ा डाइग्राम का पता होना चीए, तो आप से में करो मैं यहां पर बना रहा हूं और आपको बता रहा हूं कि मानो नेत्र की structure आपको clear होनी चीए इधर समझो मेरे कहने का मतलब ये जो मैंने लिखा है वो क्या होता है कोर्णिया होता है क्या होता है कोर्णिया ठीके बोलो आप से मैं कहूँ कोर्णिया उसके बाद ये क्या होता है स्क्लेरा होता है क्या होता है स्क्लेरा होता है ठीके बोलो क्या होता है, sclero, बाव समझ मैं है, और ये sclero, sclero, corneal junction, जिसको limbus भी कहते है, उसके बाद मैंने कहा, ये क्या होता है, बोलो iris होता है, क्या होता है, आप से मैं को iris होता है, ठीके, ये क्या होता है, ciliary body, मैंने कहा, क्या होती है, बोलो, ciliary body होती है, ठीके, क्या होत से यह सीलेरी बोड़ी है और अदोनों आइरिस के बीच में जो होता है उसको क्या बोलते है प्यूपिल बोलते है आप से में पुतली क्लियर ओके उसके बाद आप से मैं कहे रहा हूँ यह क्या होता है सस्पैंसरी लिगामेंट मैंने का सस्पैंसरी बोलो लिगामेंट ठीक है क्या होता है सक्स पैंसरी लिगामेंड होता है सस पैंसरी आप समेकों लिगामेंड होता है क्लियर उके उसके बाद ये क्या होता है लेंस और मानो नेतर के अंदर कैसा लेंस होता है कौन वेक्स होता है क्लियर क्रिस्टल लाइन प्रोटीन का बना होता है किस प्रोटीन का बना होता है बोलो क्रिस्टिल लाइन आप से में को प्रोटीन का क्लियर आप से में को का बना होता है उसके बाद मैंने कहा ये जो आपको ज़स सामने नजर आ रहा है ये सबसे अंदर ये क्या है बोलो रेटीना है जिस पे क्या लगे होते हैं, बोलो, roads and cons आप से में को उपस्तित होते हैं, इस lens के जब सामने जो area होता है, बोलो आप से में उसको हम क्या बोलते हैं, area centralist, क्या बोलते हैं, area centralist, क्लियर, क्या बोलते हैं, area, मैंने का centralist, जीगे, इस area centralist पे roads तो क्या होते हैं, बोलो, कम, और cons क क्या होते हैं? बोलो, ज्यादा होते हैं, clear, okay, और इसी के अंदर center में एक area होता है, जिसको हम phobia centralist कहते हैं, क्या कहते हैं? phobia centralist, इस पे only क्या होते हैं? बोलो, कौन्स उपस्तित, clear, थोड़ा सा इसके नीचे एक ऐसा area जहां से सारी optic nerve निकलती है, उसको blind spot बोलते हैं, क्या बोलते हैं? blind spot, आप से अक्सर एक्जाम में पूछा जाता है, अंद बिंदू बोलते हैं, क्या बोलते हैं? बोलो, मैंने कहा अंद बिंदू, clear, और यहां पर roads और कौन्स दोनों क्या होती हैं? absent, और यह निकलने वारी नारू को क्या कहते हैं? optic नारू कहते हैं, क्या कहते हैं? optic नारू, clear, उसके बाद मैंने कहा, कौन्या से लगाकर lens के बीच में, बोलो, आप से मैं कौन सा द्रव होता है? aquasumar, और lens से लगाकर, retina के बीच में कौन सा होता है? vitress humor, यह जो होता है, वो आप से मैं को, vitress, बोलो, द्रव होता है, clear, जिसको हम काचाब द्रव भी कहते हैं, और यहां पर जो होता है, उसको क्या कहते हैं? बोलो, जलिये द्रव, aquasumar, बोलो, जलिये द्रव, यानि क्या होता है? aquas humor, आप से मैं करों कहते हैं, और इसको क्या कहते हैं? बोलो, vitress humor, काचाब द्रव भी कहते हैं, clear, तो आपको थोड़ा सा IQ structure idea होना चीए, क्या बताया मैंने, आपको मैंने का एक cornea, एक sclera, बोलो, cornea और sclera को जोडने वाले को क्या कहते हैं? limbus, क्या कहते हैं? limbus, उसके बाद ये, बोलो, क्या होता? iris, और आपको पता होना चीए, iris जो होती है, वो camera के diaphragm, आप समेकरों के समान होती है, उसके बाद मैंने कहा, ये बोलो, pupil होती है, जिसको camera के subtle के समान माना जाता है, ये aquas humor होता है, ये vitress humor होता है, aquas humor, जलिये द्रव किसके between होता है, तो आप कोगे between cornea, आप समेकरों between cornea and lens होता है, और ये vitress humor होता है, ये lens and retina होता है, retina पर roads और cons दोनों लगे होते हैं, लेकिन ये जो blind sport, अंद बिंदू होता है, यहाँ पर roads और cons क्या होते हैं, दोनों absent होते हैं, I hope ये structure समझ में आई होगी, अब अपने को दिमाग में आता है, कि हम light physicist का topic पढ़ रहे हैं, इसमें हमारे examiner ने contain manu netr क्यों रखा, because आपका eye defect समझना है, तो eye defect आपको समझना है, तो पहले eye की structure पता होनी चाहिए, अब आप से मैं करो, मैं क्या बताने जा रहा हूँ, eye defect बताने जा रहा हूँ, क्या बता रहा हूँ, netr दोस, क्या बता रहा ह निकट द्रस्टी दोस, निकट बोलो मैंने कहा द्रस्टी दोस, जिसको हम क्या बोलते हैं, in English में myopia, क्या बोलते हैं, बोलो myopia, clear, और आप से मैं को एक होता है, बोलो आप से मैं करहा हूँ, दूर द्रस्टी दोस, क्या होता है, दूर बोलो द्रस्टी दोस, जिसको क्या ब बोलते हैं, बोलो मेट्रोपिया, आप से मेट्रोपिया, या बोलते हैं, हाइपर मेट्रोपिया, क्या बोलते हैं, हाइपर, आप से मेट्रोपिया, आज के नाइम में, ये जो इंगलीस में नाम मैंने लिखे हैं, बहुत फोपुलर है, मायोपिया और मेट्रोपिया, हिंदी म उसमतलब प्रेस बायो पिया, clear, तो आप से मैं किरो में तो ये दोनों है, ये दोनों बहुत बहुत इंपोर्टेंट है, और बहुत सी बार आप से मैं को इस्टुडेंट बच्पन से पढ़ते आते हैं, लेकि इनका फंडा clear नहीं होता है, देखो मैं आपको समझाता हूँ, पहला मैंने का परीबासा, ठीक है, तो निकर दस्टी दोस्त की हर एक बात इसकी परीबासा में चिपी हुई है, परीबासा क्या, बोलो परीबासा के लिए हमें थोड़ा आई का स्ट्रेक्चर पता होना चीए, अभी मैं बोलो बनाया था हमें थोड़ा रब डाइग्राम बना रहा हूँ, clear, आपको ऐसे समझाने के लिए, मैंने कहा ये lens है, clear, अब आप imagine करो, कि ये एक far object है, ये क्या एक, बोलो far object है, ठीक है, दूर इस्तित आप से object है, तो मैंने कहने का मतलब है, इसकी बोलो परकास किरण जाएगी, बोलो आप से मैं को lens है, और मैंने कहा, जब परतिविम कहा बनता है, बोलो retina पर, तो हमें clear दिखाई देता है, लेकिन इस case में क्या होता है, बोलो आपका image कहा बनती है, retina के, निकड बनती है, तो आप से मैं करो, इसको हम क्या बोलते है, निकड दस्टी दोस, आप से मैं करो, ये चो नाम लिखे हुए है, वो यहां पर, बोलो मैंने का इसको यहां पर हमें बनाना है, तो उस व्यक्ति को कैसा lens, बोलो चस्मा पहनाना पड़ेगा, बोलो आप सारी lens होता है, बोलो परकास किरनों को फेलाता है, बोलो कैसा lens का चस्मा पहनाएंगे, आप तल लेंस का clear, किरन फेलेगी और यहां पहुँ इसका मतलब निकटदस्टी दोस हमें कैसे पता चलेगा किसी व्यक्ति को निकटदस्टी दोस है तो जो इसका लक्सन होगा बोलो आप से में को लक्सन क्या होगा बोलो इस परीबासा को देख के पता चलता है बोलो आप से में को निकट ठीके निकट की वस्तू आप से में को इसको इसपस दिखाई देगी, लेकिन आप से मैं कुँँ दूर की वस्तू, बोलो आप से मैं कुँँ इसपस्ट, बोलो इसपस्ट नहीं, clear, तो क्या हुआ कि बोलो किताबों ने और बहुत सारों ने, पढ़ाने वालों ने क्या किया, इसके लक्सन को परिवासा बना दिया, तो अक्सर आपको confusing होती है, कि नाम तो है निकड़ दस्टी दोस, और इसमें निकड़ की वस्तू तो इसपस दिखाई दे रही है, जबकि ये नाम इसकी लक्सन से तोड़ी बनाया है, ये नाम तो इसकी परिवासा से बनाया है, तो परिवासा क्या कहती है, कि बोलो आप से में किसी दूर इस्तिद वस्तू का जो परतिवी में, वो रेटिना के निकड़ बनता है, इसलिए उसको निकड़ दस्टी दोस कहते हैं, इसलिए इसका लक्सन क्या बनेगा, कि इसमें दूर इस्तिद वाले वस्ति जो इस पर दिखाई, नहीं देती हो, निर्वारन आपका किस से किया जाए हैंगा, बोलो निर्वारन हमें पता चल गया, बोलो इस लेंज से किया जाएगा, अगर आपका चीज समझे भी होगी, कभी याद करने की जरुत नहीं है, एक्जाम में आया, निकर दस्टी दोस्त का निर्वान कौन से लेंज से किया जाता है, अब आपको फंडा पता है, क्या निकर दस्टी दोस्त के अंदर, बोलो जो हमारी इमेज है, वो रेटिना के निकर बनी है, तो रेटिना तब पहुंचा नहीं है, तो परकास कि इन्हों को फेलाना पड़ेगा, और फेलाने वाला लेंज कौन सा होता है, अब तर लेंज होता है, तो आंसर क्या हो जाएगा, अब तर लेंज क्लियर, उसके बाद, मैंने का दूर दस्टी दोस्त, अगें दूर दस्टी दोस्त, ये डाइग्राम बनाया है, आप से मैं करूँ, मैंने का दूर दस्टी दोस्त में क्या होता है, ये लेंज से, इमेजिंग करना और ये रेटिना है, बोलो इसमें ये नियर ओबजेक्ट है, ठीक है, तो नियर ओबजेक्ट आप से किराएं का पर्थिभी जब रेटिन आपे बनेगा तो clear दिखाई देगा लेकि रेटिन आपे ने बनकर के करें का बनता है बोलो रेटिन आप से दूर बनता है तो मेरे कहने का मतलब है, कि इस case में क्या होगा, बोलो जب जब हम चास्मा पहना देंगे, बोलो ये आप से मैं को वास्तितम यहां बन रहा है, चास्मा पहना ने पर यहां बनेगा, चास्मा उतारेंगे, तो यहां बनेगा, तो I think यह है दूर दश्टी दोस्ट, तो दूर द पास की वस्तु इस पास दिखाई नहीं देती है। और रही बाद जरादस्टी दोस्ट तो मैंने का बोलो आप से में को जिसमें पास तता दूर आप से में को दोनों ही ऑबजेक्ट मैंने का clear दिखाई बोलो दिखाई आप से में को नहीं देते हैं clear ऐसा जनली बुड़ापे में होता है क्योंकि जड़ा का मतलब ही क्या होता है बुड़ापा, clear, इसके निर्वारण के लिए क्या करना पड़ेगा by focal lens का यूज करना पड़ेगा बोलो by focal lens आप से मैं को by focal lens का यूज करेंगे बोलो आप से मैं कह रहा हूँ जिसके अंदर जब उसको pass देखना होता तो pass देखना होता तो दूर देख लेंगे, clear तो आप से मैं कहूँ, ये दोनों बहुत ज़्यादा important है, कभी exam में पूछा जाता है myopia दोस के निर्वारण के लिए कौन सा lens यूज में करते है कभी पूछा जाता है दूर दस्टी दोस को क्या कहा जाता है तो इसका मतलब इसमें भी student confuse हो जाते है आपको एक पक्का याद होना चाहिए निकर दस्टी दोस मायोपिया होता है तो अपने आप ही दूर दस्टी दोस मेट्रोपिया होगा तो मैं आपको याद करा देता हूँ देखो हम बोलो इंडिया के अंदर भी राजस्तान में रहते हैं और राजस्तान के अंदर आप जानते हो महिलाएं जो होती है लड़किया जो होती है उनके बोलो आप से में को एक बहुत बड़ी कमी होती है क्या क्या आप से में को वो हमेशा क्या कहती है कि बोलो उनका एक दोस होता है क्या कि उनका कोई भी वो पिया उनके हमेशा कैसा रहना चीए निकट रहना चीए यानि आप से मैं को Myopia, चार-पांच बार बोलोगे तो अपने आप क्या निकलने लगेगा? मेरा पिया, clear? तो वो कैसा दोसे, बोलो निकरदर्ष्टी दोस, मतलब Myopia, इंग्लिस में किसको कहा जाता है? बोलो हिंदी में किसको कहा जाता है? निकरदर्ष्टी दोस, या निकरदर्ष्टी दोस को इंग्लिस में क्या कहा जाता है? Myopia, clear? तो अब आपको एक्जाम में Myopia से लेंज पूछे, निकरदर्ष्टी दोस से पूछे, Myopia किसको बोलते है? हर एक क्षिशन का अंसर देश सकते हो. तो आप से मैं करूँ, Dear Students, मैंने आपको ये जो हमारा एक टॉपिक है, जिसका नाम है Light, जो Level 1 में भी है, Level 2 में भी है, सारे के सारे content मैंने बहुत अच्छे से समझा दिये हैं, चाहे वो आपका परकास का परावरतन हो, चाहे गोलिये दरपन हो, परकास का अपरतन हो, बोलो आप से Lens हो, आपका मानव नेतर हो और नेतर दोस हो, clear? I hope आपको समझ में आया होगा, आप से मैं करूँ, इसको आप, बोलो आप से मैं करूँ, दो तीन बार study करके, इस topic को तयार कर सकते हो, तो आज हमने जो एक chain start की, आप लोगों के advice पे, आप लोगों के कहने पर, आप से मैं करूँ कि आपका 20 topics जो है, उनको मैं almost 20 days में करा दूँ, तो आप से मैं करूँ, आपका बो रिट आज से 2 महीने बाद, तो आप बहुत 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 बार अच्छे से revision कर सकते हैं, I hope आपको ये, आप से मैं को lecture जरूर पसंद आया होगा, और अगर आया तो आप मुझे जरूर बताएं, क्या आपको कैसा लगा, और हम फिर इसी, बोलो आप से कड़ी के अंदर, कल फिर एक lecture लेके आएंगे, clear, okay, best of luck, पढ़ते रो, और आप से मैं को हमेशा मैंने एक ही बात कही है, जो लगातार continue मैनत करता है, उसको जरूर सफलता मिलती है, एक ना दिन एक दिन जरूर मिलती है, clear, बस पढ़ते रो, और आप से मैं को हमेशा मैंने कहा है, जो टॉप करते हैं, उनका वोई content पढ़ते हैं, जो आप पढ़ते हो, केवल उनके पढ़ने का तरीका अलग होता है, clear, तो बस इसको आप follow करो, और आप से मैं करो, आप must रो, और steady करते रो, okay, best of luck,